ये कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक 25 से ज़्यादा राज्यों में से 10,000 औरतें यहाँ पे आई है। ट्रेनों से, टेम्पो से, ट्रक से, गाड़ियों से आई है। ये गरीब तबके से आई है, खेत मजदूर है, शिक्षक है, वकील है, गृहिणी है, कामगार है, सभी औरतें आई है, क्योंकि ये औरतों की रैली है। और औरतें ये कहेगी कि हम एक साथ मिलकर 2024 में ये मोदी सरकार को, बीजेपी आरएसएस को हराएंगे। रैली के अंदर बीजेपी आरएसएस हटाओ, महिला बचाओ, देश बचाओ, ये है हमारा मुख्य स्लोगन। क्योंकि बीजेपी आरएसएस की जो सरकार है वो इस देश को बर्बाद करने पे तुली है। देश को बर्बाद करना मत देश में रहने वाले गरीब लोगों को बर्बाद करना। औरत की ज़िंदगी में आज बहुत बदहाली है, भूख बढ़ गई है, बेरोज़गारी बढ़ गई है, हिंसा बढ़ गई है और अंबानी अदानी को बेचे जा रही है ये सरकार। लोगों को धर्म के नाम पर नफ़रत की राजनीति के तहत बांटने की पूरी साजिश रची हुई है। इससे लोग बहुत परेशान हैं, औरतें खासकर। और लोग एक साथ न आए, डरे और डराने के लिए दमन की राजनीति चला रही है।
है, मैं दिल्ली की स्टेट सेक्रेटरी हूँ। हमारा आज का जो स्लोगन है, भाजपा आरएसएस हटाओ, महिला बचाओ, देश बचाओ, जिसके तहत पूरे तमाम मुद्दे आते हैं। महिलाओं की सुरक्षा का सवाल है। आज मोदी सरकार नारे देता है, स्लोगन देता है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। देश के अंदर बेटियों से बचाना, बेटियों को बचाना है तो इस आरएसएस से बचाना होगा, भाजपा से बचाना होगा। क्योंकि ये याद है आप सबको कि जो बिल्किस बानो के साथ किस तरीके से वहाँ गुजरात के अंदर रेप हुआ था और उनके जो दोषी थे उनको कैसे रिहा कर दिया। इसी तरीके से जो हाथरस का केस है, उन्नाव का केस है, कहीं भी जो महिलाओं के साथ ऐसी घटनाएं हो रही है तो ये भाजपा के नेता उनका स्वागत कर रहे हैं, उनको फूल माला चढ़ा के उनको पूरा लड्डू बांट रहे हैं। तो इनसे हमें अभी बेटियों को बचाना है, एक ये हमारे सुरक्षा का सवाल है।
आज हमारी ये 5 अक्टूबर की रैली और ये पूरे देश की महिला इसके अंदर शामिल हैं, क्योंकि भाजपा सरकार ने जो नीतियां अपनाई हैं वो एकदम महिला विरोधी हैं और महिलाओं के साथ हर कदम पे उन्होंने छलावा किया है। 33% आरक्षण के नाम पर उनको जो आरक्षण दिया गया है वो 2024 में तो लागू होगा ही नहीं, लेकिन ये भी नहीं पता है कि कब लागू होगा। ये बिल्कुल एक तरह से कागज़ का टुकड़ा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तमाम जितने कानून थे 498A दहेज विरोधी, उन सब के दांत तोड़ दिए इन्होंने, बिल्कुल उनको बेअसर बनाने की कोशिशें की है। इसी तरह से महिलाएं जो हैं काम की जगह के ऊपर उनके साथ लगातार गुंडागर्दी हो रही है। बृजभूषण शरण सिंह ने देश की जो हमारी कुश्ती खिलाड़ी ओलंपियन हैं उनके साथ छेड़छाड़ और कितना यौन हिंसा करी है, लेकिन उनको हटाने के नाम पे सरकार ने जो है कभी नहीं उसके लिए परवाह करी। आज भी संसद में दनदनाते हैं वो बैठे हुए। इसी तरह संदीप सिंह जो है हरियाणा का खेल मंत्री, हरियाणा खेल महिला खेल का हब है और वहाँ पे महिलाएं एक के बाद एक इतनी उपलब्धियाँ लेके आ रही हैं, लेकिन उन्होंने रेप अटेम्प्ट किया हमारी एक जानी मानी खिलाड़ी जूनियर कोच के ऊपर, और आज तक वो कैबिनेट में बैठे हुए हैं हरियाणा के मुख्यमंत्री के साथ जो है। तो इस तरह से महिलाओं के लिए ये माहौल पूरा असुरक्षित बनाया जा रहा है। और अब अपनी छवि जो महिला विरोधी छवि है इनकी, क्योंकि इन्होंने महिला विरोधी निरंतर काम किए, उसको सुधारने के लिए ये एक तरह से 33% आरक्षण का बिल लेके आए हैं और ये सोचते हैं कि महिलाएं झांसे में आ जाएंगी, हम ऐसा नहीं होने देंगे। इस रैली का ये आह्वान होगा कि हम गली गली मोहल्ले मोहल्ले में जाके ये बात बताएंगे कि महिलाओं को ठगने के अलावा सरकार ने 33% आरक्षण के अंदर कुछ नहीं किया।
आज 5 अक्टूबर को अखिल भारतीय जनवादी महिला समिति की ओर से पूरे देश भर की महिलाएं यहां jantar mantar पर इकट्ठा हुई है और हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है। सबसे पहला सवाल है कि आज जो राशन के लिए हमारी लड़ाई लड़ी गई और हमने वो अधिकार प्राप्त किया है, मोदी सरकार उस राशन को ख़त्म करना चाहती है। हम चाहते हैं कि जो सभी परिवार को 35 किलो अनाज सब्सिडी रेट में दिया जाए, महंगाई पर रोक लगाई जाए, लोगों को रोजगार दी जाए। आज महिलाएं जो सबसे अधिक हिंसा की शिकार हो रही है, हमारी यह भी मांग है कि 33% महिला आरक्षण विधेयक जो इन्होंने एक छलावा किया है महिला के साथ, 2024 के चुनाव में महिला का वोट हासिल करने के लिए हम ये मांग करना चाहते हैं कि उनकी हिम्मत है तो 2024 में महिलाओं को अधिकार दिलावे। और इसी मुद्दा को लेकर के पूरे देश भर से यहाँ पर 10,000 से भी अधिक की संख्या में महिलाएं आई हैं। बिहार के अंदर जो सबसे ज़्यादा गरीबी है, भुखमरी है, वहाँ से गांव-गांव से दर्जनों जिला से सैकड़ों की संख्या में महिलाएं यहाँ पर इकट्ठा हुई है और वहाँ जो मांग है अनाज के साथ साथ जमीन की भी हम मांग को लेकर के यहाँ आए हैं। ये रैली दिल्ली में तो आज हम करें हैं और इसके बाद पूरे देश भर में विभिन्न राज्यों के अंतर्गत, जिलों के अंतर्गत हम लाखों महिलाओं को aidwa गोलबंद करेगी। और जिस तरह से विभिन्न राज्यों के अंतर्गत जो ये चुनाव हो रहे हैं, उस चुनाव में हमारा यही नारा है कि भाजपा आरएसएस भगाओ, महिला बचाओ, देश बचाओ। और इसी नारा के साथ 2024 के चुनाव में भी हम दिल्ली की गद्दी से भाजपा सरकार को, जो महिला विरोधी है, गरीब विरोधी है, नौजवान विरोधी है, देश विरोधी है, तानाशाही सरकार जो जनतंत्र पर हमला कर रही है, इस सरकार को हम लोग भगाने के लिए अभियान चलाएंगे।